शेखर सुमन और उनके बेटे adhyayan suman लगातार सुशांत सिंह राजपूत के लिए न्याय की गुहार लगा रहे हैं। शेखर सुमन शुरुआती लोगों में से एक हैं जिन्होंने सीबीआई जांच की मांग की थी। सोशल मीडिया पर सुशांत के लिए कैंपेन भी चलाया था। अब adhyayan suman जो शेखर सुमन के बेटे हैं, अध्ययन ने सुशांत सिंह राजपूत को ट्रिब्यूट करते हुए एक वीडियो पोस्ट किया है। इस वीडियो में adhyayan suman ने सुशांत के कुछ फोटोज और वीडियोस को कंपाइल किया है। इसमें सुशांत कभी खेलते हुए, कभी प्यार करते हुए और कभी सितारे देखते हुए नजर आ रहे हैं। इस म्यूजिक वीडियो में adhyayan suman खुद भी नजर आ रहे हैं। वो इस वीडियो में गाते हुए नजर आ रहे हैं। बैकग्राउंड की बात करें तो सुशांत की एक्स गर्लफ्रेंड ankita lokhande की आवाज ली गई है। यह एक इंटरव्यू के दौरान की आवाज है। इसमें अंकिता उन बातों को अफवाह बता रही है जिसमें दावा किया गया है कि सुशांत सिंह राजपूत डिप्रेशन के शिकार थे। अंकिता ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है स्पीचलेस। वहीं अंकिता के वीडियो को रिपोस्ट करते हुए adhyayan suman ने लिखा है, मेरे लिए और सभी SSR fans के लिए दुनिया का मतलब है। शुक्रिया अंकिता, कम से कम मैं उनकी सभी शुभ चिंतकों और प्रियजनों के लिए कर सकता था। और इस वीडियो में गाने की बात करें तो ओरिजिनल गाना MS Dhoni the untold story से लिया गया है। जब तक नाम के इस गाने को अरमान मलिक और अमाल मलिक ने मिलकर गाया है। आपको बता दें कि सुशांत सिंह राजपूत ने 14 जून को कथित रूप से अपने बांद्रा स्थित घर में फांसी लगा ली थी। इस मामले में सीबीआई, एनसीबी और ईडी अपनी अपनी जांच कर रही हैं। ड्रग्स के मामले में करीब 5 लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। सुशांत के परिवार ने रिया चक्रवर्ती के ऊपर आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप लगाया है। रिया से भी पूछताछ जारी है। रिया के भाई सौविक चक्रवर्ती को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। और ऐसे ही ताज़ा तरीन खबरों से बने रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें।